हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel enjoy study life YouTube channel में आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में rajasthan patwari exam 2020 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, जो राजस्थान पटवारी का एग्जाम का पेपर होगा 2020 का, तो दोस्तों उसमें Rajasthan GK के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, मैंने आपके लिए Rajasthan GK के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाए हैं जो आपके पटवारी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के पूर्वी मैदान का ढाल किस ओर है? तो फर्स्ट ऑप्शन है उत्तरी पूर्वी, सेकंड ऑप्शन है पश्चिमी और थर्ड ऑप्शन है उत्तर और फोर्थ ऑप्शन है दक्षिणी। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो आप लोग इसका सही उत्तर बताएंगे। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर बताइएगा। तो इसका सही उत्तर होगा उत्तर पूर्वी। राजस्थान के पूर्वी मैदान का ढाल उत्तर पूर्वी, उत्तर पूर्व की ओर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य का वह जिला जहां सर्वाधिक वर्षा होती है। तो दोस्तों, राजस्थान का वह जिला कौन सा है जहां सर्वाधिक वर्षा होती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है सिरोही, सेकंड ऑप्शन है झालावाड़ और थर्ड ऑप्शन है बांसवाड़ा और फोर्थ ऑप्शन है कोटा। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर बताइएगा। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है झालावाड़। राज्य का वह जिला जहां सर्वाधिक वर्षा होती है, तो दोस्तों वह जिला है झालावाड़, जहां पर सर्वाधिक वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्तौड़गढ़ का किला जिस पठार पर निर्मित है वह है। तो दोस्तों, चित्तौड़गढ़ का किला जिस पठार पर निर्मित है वह पठार है। तो फर्स्ट ऑप्शन है मेसा का पठार, सेकंड ऑप्शन है भोराट का पठार और थर्ड ऑप्शन है मालखेत का पठार और फोर्थ ऑप्शन है लसाड़िया। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो आप लोग इसका सही उत्तर बताएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको इन प्रश्नों का सही उत्तर आता है तो हमारे कमेंट्स बॉक्स में इनका सही उत्तर जरूर दें। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है मेसा का पठार। तो दोस्तों, चित्तौड़ का किला जिस पठार पर निर्मित है वह पठार है मेसा का पठार। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर बना है? तो दोस्तों जो जोधपुर का दुर्ग है मेहरानगढ़ दुर्ग, वह किस पहाड़ी पर बना है? तो फर्स्ट ऑप्शन है मंडोर पहाड़ी और सेकंड ऑप्शन है मारवाड़ पहाड़ी और थर्ड ऑप्शन है चिड़ियाटूक पहाड़ी और फोर्थ ऑप्शन है कायलाना पहाड़ी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर बताइएगा फटाफट दोस्तों, इसका कमेंट्स बॉक्स में इसका सही उत्तर दें। तो इसका सही उत्तर होगा चिड़ियाटूक पहाड़ी। जोधपुर का मेहरानगढ़ दुर्ग चिड़ियाटूक पहाड़ी पर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धोरा की धरती किसे कहा गया है? तो दोस्तों धोरों की धरती किसे कहा गया है? तो फर्स्ट ऑप्शन है पश्चिमी राजस्थान, सेकंड ऑप्शन है मालवा का पठार और थर्ड ऑप्शन है बाग बागड़ क्षेत्र, सॉरी वागड़ क्षेत्र और फोर्थ ऑप्शन है कांटल क्षेत्र। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर बताएं। तो इसका सही उत्तर होगा पश्चिमी राजस्थान। धोरों की धरती पश्चिमी राजस्थान को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल रेतीली मिट्टी राजस्थान के किस क्षेत्र में मिलती है? तो दोस्तों प्रश्न में पूछा है लाल रेतीली मिट्टी राजस्थान के किस क्षेत्र में मिलती है? तो दोस्तों वह कौन सा क्षेत्र है जहां लाल रेतीली मिट्टी मिलती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है अरावली प्रदेश में और सेकंड ऑप्शन है राजस्थान बांगर में और थर्ड ऑप्शन है दक्षिणी पूर्वी में और फोर्थ ऑप्शन है पूर्वी मैदान में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर बताइएगा। तो इसका सही उत्तर होगा राजस्थान बांगर में। लाल रेतीली मिट्टी राजस्थान के राजस्थान बांगर क्षेत्र में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में भूरी मिट्टी का क्षेत्र है। तो दोस्तों राजस्थान में भूरी मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है? तो फर्स्ट ऑप्शन है अरावली के दोनों तरफ का भाग और सेकंड ऑप्शन है बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र और थर्ड ऑप्शन है राजस्थान का दक्षिणी भाग और फोर्थ ऑप्शन है हाड़ौती पठार। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर बताइएगा। तो दोस्तों अगर आपको इन प्रश्नों का सही उत्तर आता है तो हमारे कमेंट्स बॉक्स में इनका सही उत्तर जरूर दें ताकि दोस्तों आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो सके। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र। राजस्थान में भूरी मिट्टी का क्षेत्र है बनास नदी का प्रवाह क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोमट मिट्टी किस जिले में नहीं मिलती है? तो दोस्तों दोमट मिट्टी है वह किस जिले में नहीं मिलती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है गंगानगर और सेकंड ऑप्शन है झालावाड़ और थर्ड ऑप्शन है भीलवाड़ा और फोर्थ ऑप्शन है बूंदी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर बताइएगा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर होगा गंगानगर। दोमट मिट्टी गंगानगर जिले में नहीं मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य के किस जिले में सर्वाधिक दिनों तक वर्षा होती है? तो दोस्तों राज्य के किस जिले में सर्वाधिक दिनों तक वर्षा होती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है झालावाड़, सेकंड ऑप्शन है पाली और थर्ड ऑप्शन है उदयपुर और फोर्थ ऑप्शन है बांसवाड़ा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? तो आप लोग इसका सही उत्तर बताइएगा। तो इसका सही उत्तर होगा झालावाड़। राज्य के राजस्थान के झालावाड़ जिलों में झालावाड़ जिले में सर्वाधिक दिनों तक वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में पानी की सर्वाधिक कमी वाला राज्य है। तो दोस्तों देश में पानी की सर्वाधिक कमी वाला राज्य है। तो दोस्तों कौन सा राज्य है? तो फर्स्ट ऑप्शन है हरियाणा राज्य, सेकंड ऑप्शन है पंजाब राज्य और थर्ड ऑप्शन है राजस्थान राज्य और फोर्थ ऑप्शन है गुजरात राज्य। तो दोस्तों बताइएगा तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा राजस्थान। देश में पानी की सर्वाधिक कमी वाला राज्य राजस्थान राज्य है। Thank you दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब और साथ में ही बेल आइकन का बटन जरूर दबा दे ताकि आपको हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चनों के साथ।